Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 9th of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 9 अप्रैल 2021 और है फ्राइडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोग को इस तरीके से चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है और वो इसी चैनल का लिंक है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिलता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में। तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है स्विट्ज़रलैंड को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से देखना है इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, और फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। ओके, तो एनालिसिस हमारा काफ़ी लेट हो चुका है, आज का भी कल का भी एनालिसिस लेट अपलोड हुआ था। अब उसके पीछे एक टेक्नोलॉजिकल इशू हो रहा है। देखो होता हो क्या रहा है ना, मॉर्निंग में वाईफाई काम नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों नहीं काम कर रहा, और इंटरनेट कनेक्टिविटी आ नहीं रही है। तो अब इंटरनेट नहीं हो पाएगा तो कोई काम हो ही नहीं पाएगा, ऑब्वियस सी बात है ना। न्यूज़पेपर ओपन होगा ना डाउनलोड होगा ना कुछ होगा, ठीक है। तो मैं ऐसे ही बैठा हुआ था, अब मोबाइल डेटा से थोड़ा बहुत यहाँ पे काम चलाया है, उसके बाद हम लोग यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। अभी देखूंगा मैं किस तरीके से अपलोड करना है इसको, ठीक है। देखते हैं कैसे अपलोड होगा ये वीडियो। अभी सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं, अभी भी कनेक्टिविटी नहीं आई है वाईफाई की। चलो हम कोशिश करूँगा मैं कि इसके जल्द से जल्द रिकॉर्ड कर पाऊँ, और कल से मैं कोशिश करूँगा अपनी कि हाँ जल्द से जल्द मैं इस न्यूज़पेपर एनालिसिस को अपलोड कर पाऊँ। देखेंगे क्या इशू है आज, अच्छे से चेक करेंगे। उसके बाद चलो अब सबसे पहला आर्टिकल बात करता है अगेन कोविड नाइन्टीन के बारे में। यहाँ पे जो पहला आर्टिकल है वो अगेन यार जैसे कि हमारे डेली बेसिस पे कोविड से रिलेटेड आर्टिकल्स आ रहे हैं, अब यहाँ पे जो डेली बेसिस पे केसेस बढ़ रहे हैं उसके बारे में बताया गया। उसके साथ साथ ये भी बोला गया जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला है कि हम लोग को ज़रूरत है कि हम टेस्टिंग करें, ट्रैक करें हैं जितने भी केसेस आ रहे हैं और उनको ट्रीट करा जाए, किस तरीके से हम लोग जो है उनको ट्रीट करेंगे जिससे कि आज के टाइम पर हम इन केसेस को रोक पाएँ, ठीक है। तो उसके बारे में यहाँ पे एक छोटा सा अपडेशन दिया है, टेस्ट ट्रैक ट्रीट, बस इतनी सी बात के लिए यहाँ पे इतना बड़ा आर्टिकल है जो कि हमारे लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट ऑब्वियस सी बात नहीं है, लेकिन हम लोगों को एक छोटा सा आइडिया ज़रूर होना चाहिए ना। उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल आप देख पाओगे, अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ के अंदर आपको मॉइस्ट अटैक देखने को मिला था।
उसमें हमारे 22 जवान वीरगति को प्राप्ति हुए थे, आप सभी लोगों को मालूम होगा। फिर उसमें क्या हुआ था, जो हमारे एक सीआरपीएफ कमांडो थे वो मिसिंग थे। नाउ अब वो मिसिंग थे, ये बोला जा रहा था वो मॉइस्ट की कैप्चर में उन्होंने कैप्चर कर रखा है, लेकिन अब जो है उनको रिलीज़ कर दिया गया है, ये न्यूज़ आ रही है। 5 दिन के बाद उनको रिलीज़ कर दिया गया है। ओके, और ये मॉइस्ट अटैक के ऊपर यानी जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है इसके ऊपर मैं डिटेल में मैं चर्चा कर चुका हूँ ऑलरेडी। दो बार मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है किस तरीके से आप लोगों को अपना आंसर लिखना है अगर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के ऊपर क्वेश्चन आता है तो, वो भी मैंने आप लोगों को अच्छे से बता दिया है। ओके, तो एक बार आपने अगर पिछला न्यूज़पेपर एनालिसिस देख रखा होगा तो आपको अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, यहाँ पे फ़िलहाल एक छोटा सा अपडेशन है कि यहाँ पे जो मिसिंग थे कमांडो उनको वापस से रिलीज़ कर दिया गया है। ना उसके बाद आप देख पाओगे यहाँ पर एक आर्टिकल है। वैसे तो यहाँ पर जो ये वाला आर्टिकल है इसमें फैक्चुअल बेस्ड इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, लेकिन ये करंट क्या है मैं आपको बताता हूँ। जो एएसआई है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसको बोला गया कि आप सर्वे करो। सर्वे करो किस चीज़ को लेकर है, देखो कहाँ पर, वाराणसी के अंदर काशी विश्वनाथ टेम्पल है, ठीक है। अब और दूसरी तरफ क्या है, एक मॉस्क, ज्ञानवापी मॉस्क। इन दोनों के बीच में यहाँ पर एक कंसर्न है। अब यहाँ पे बोला जाता है मॉस्क से पहले वहाँ पर एक टेम्पल हुआ करता था, ठीक है, जहाँ पे मॉस्क है उससे पहले वहाँ पे टेम्पल हुआ करता था। अब इस चीज़ को लेकर ये मुद्दा काफ़ी ज़्यादा उठाया गया है। अब इसी मुद्दे को लेकर जो है कोर्ट ने, जो लोकल कोर्ट है वाराणसी की, उन्होंने बोला थर्सडे में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से, जिसका हम नाम ले रहे हैं एएसआई, कि जाओ और सर्वे करो कि हाँ वाकई में ऐसा कुछ है क्या। अब यहाँ पे सर्वे वगैरह करा जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर देखा जाएगा क्या सिचुएशन निकल कर आती है। जो लोकल कोर्ट है वाराणसी को, उन्होंने ये भी बोला, जो कि डायरेक्ट किया डीजी को, यानी एएसआई के अंदर एक डीजी होते हैं, ठीक है, उनको डायरेक्ट किया गया कि आप एक पाँच मेंबर की कमेटी बनाओ और जो है इसके ऊपर सर्चिंग चालू करो, पता लगाओ कि हाँ वाकई में ऐसी चीज़ थी, क्या चीज़ पहले थी, क्या चीज़ नहीं थी। तो यहाँ पर उसके बारे में ये आर्टिकल है। नाउ यहाँ पे आप देखने को मिलेगा एएसआई के बारे में, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ये आपके फैक्चुअल बेस्ड इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो ये आपके जीएस पेपर वन में भी आप रिलेट कर सकते हो, आर्ट एंड कल्चर्स में के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, देखो पहली बात तो हम लोग बात कर लेते हैं इसको कब फाउंड किया गया था, देन उसके बाद हम बात करेंगे आगे की। इसको फाउंड किया गया था 1861 में। देखो ये लाइन थोड़ी सी नीचे छुपी हुई है, हाँ अब दिख रही होगी। 1861 में इसको फाउंड किया गया था किसके द्वारा, अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा, और जो कि पहले डायरेक्टर जनरल बने थे, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, डीजी डायरेक्टर जनरल पहले बने थे। ओके, नाउ अब क्या है, अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, एएसआई का काम क्या है। ये एक प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सर्चिंग रिसर्च के लिए, ठीक है, साइंटिफिक एनालिसिस करती है या फिर खुदाई वगैरह करके नई नई खोज करी जाती है। आपको मालूम होगा कि हाँ भाई जो Indus valley civilization Indus valley civilization है, वहाँ पर हमने खुदाई कर करके नई नई चीज़ें मिली हैं कि लोग पहले कैसे रहते थे, ठीक है, पॉट्स मिलते थे और ज्वेलरी मिलती थी, तो वो सब कौन ढूंढता है, वो सब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ढूंढता है। तो वो उसी तरीके की प्रीमियर प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इन सब चीज़ों के ऊपर रिसर्च करती है, एक्सकेवेशन करती है। और उसके बाद एक चीज़ और काम है इसका, जो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं आप कह सकते हो उनको भी कंजर्वेट करती है, उनको भी प्रोटेक्ट करने का काम करती है जो भी हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं।
और ये एक अटैच्ड ऑफिस है, किसके अंडर में आता है? Department of culture, minister of culture के अंडर में आता है। ओके, नाउ एक क्वेश्चन और बन जाता है, कौन है हमारे जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है उसके मिनिस्टर कौन है? आप लोग नीचे ज़रा कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। एक बार मैंने और क्वेश्चन पूछा था, <laughs> बहुत गलत आंसर आए थे, ठीक है। कौन है मिनिस्टर ऑफ कल्चर, ज़रा बताना नीचे कमेंट सेक्शन में। ओके, नाउ उसके बाद आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ आते हैं पेज नंबर एट पे। अब यहाँ पे ये वाला जो आप आर्टिकल देख पा रहे हो इंडिया पाकिस्तान के बारे में बताया गया है, ये एक एडिटोरियल भी आया है, ठीक है, उसमें हम डिस्कस करेंगे। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, पता है क्या बोला गया, मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ ताकि आपको और क्लियर हो जाए, ताकि आप ना सोचो कि हाँ ये नहीं पढ़ाया, ठीक है। देखो जो 2000 अभी आ, हुआ क्या था, अभी हाल ही में जो है फरवरी के टाइम पर, पिछले जनवरी के बाद फरवरी जो आया था हमारा, उसमें क्या हुआ कि जो 2003 में हमने सीज़ फायर एग्रीमेंट किया था एलओसी पर, लाइन ऑफ कंट्रोल पर, और क्या हुआ फिर हमने डिसाइड किया, इंडिया पाकिस्तान ने मिलकर डिसाइड किया उस सीज़ फायर एग्रीमेंट को फॉलो किया जाएगा। अब जो एलओसी है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वहाँ पे कोई गोली वगैरह नहीं चलाई जाएगी। ओके, ये डिसाइड कर लिया गया था, ठीक है। तो उसके बारे में बताया जा रहा है। फिर उसके बाद हम लोग आप देख पाओगे कि अभी हाल ही में एक और सिचुएशन क्रिएट हुई है ट्रेड को लेकर, ठीक है। पहले पाकिस्तान ने बोला कि वो इम्पोर्ट करेगा, किससे? भारत से इंपोर्ट करेगा कॉटन को और शुगर को। फिर उसके एक ही दिन बाद बात पलट गई, एक ही दिन बाद यहाँ पर उसने बोल दिया कि नहीं अब हम लोग इंपोर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। उसके पीछे का रीज़न क्या दिया था कि आर्टिकल 370 को जो आपने एब्रोगेट किया है उसको रिस्टोर करो पहले, उसके बाद यहाँ पे भारत के साथ ट्रेड चालू होगा, ऐसा यहाँ पे पाकिस्तान का स्टेटमेंट था। वो सारी चीज़ यहाँ पे बताई गई हैं। ये एक एडिटोरियल पर मैं आपको अच्छी तरीके से कवर करने वाला हूँ पाकिस्तान और इंडिया का जो ट्रेड रिलेशन है उसको, ठीक है। अभी आप वेट करो थोड़ा सा, एकदम लास्ट में हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, फर्टिलाइजर कंपनी ने प्राइसेस बढ़ाए हैं, तो उसके बारे में बात करी जा रही है। सबसे पहले इंडिया की एक लार्जेस्ट फर्टिलाइजर मेकर है जिसका नाम है I F F C O, IFFCO बोल सकते हो, IFFCO limited, Indian farmers fertilisers corporation cooperative limited. अब यहाँ पर इन्होंने बोला है, देखो जो फर्टिलाइजर्स प्राइसेस हैं, जो खाद वगैरह होती है, ठीक है, हम लोग अपने आप कह सकते हो कि जो एग्रीकल्चर के लिए खाद वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, जिससे हम अपनी एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर इनका प्राइसेस वगैरह को बढ़ा दिया गया है। और आपको मालूम होगा डीएपी का नाम लिया यहाँ पर, डीएपी का यानी डाई अमोनियम डाई अमोनियम फॉस्फेट, ठीक है, ये भी आप तरीके से एक तरीके से कह सकते हो वही खाद वगैरह जिनसे हम लोग अपने आप समझने के लिए इसको बोल सकते हो, ठीक है, एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन बढ़ाएं। तो इन सब के प्राइसेस बढ़ा दिए गए हैं। इसके पीछे का रीज़न क्या है कि जो रॉ मटेरियल है वही बहुत ज़्यादा महंगा है, वही कॉस्टलीस्ट पड़ रहा है, तो उसके बाद तो ऑब्वियस सी बात है जो मैन्युफैक्चरिंग होगी वो भी महंगी ही होगी। ओके, और जो न्यू प्राइसेस है वो अब नए आने वाले हैं, फर्स्ट अप्रैल से नए नए प्राइसेस आपको देखने को मिलेंगे हर एक पैकेट के ऊपर आप देख पाओगे इस तरीके से जो पैकेट आपको दिख रहे होंगे, ठीक है, ये एग्जिस्टिंग फर्टिलाइजर स्टॉक्स है। देखो जो अभी के टाइम पर स्टॉक रखा हुआ है इफ्को के पास वो तो पुराने रेट पर मिल जाएगा, लेकिन अभी जो नया बनेगा ऑब्वियसली बात है रॉ मटेरियल महंगा है तो उसके लिए नए प्राइसेस आने वाले हैं। ओके, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
यहाँ पे आता है एक और आर्टिकल पेज नंबर नाइन की तरफ, बोला गया है नो एडहॉक जजेस इन प्लेस ऑफ रेगुलर रिकमेंडेशंस। अभी आप लोगों को मालूम है इस तरीके का आर्टिकल हमने हाल ही में भी कवर किया था। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था, थर्सडे में इन्होंने एग्री किया कि आप क्या करो, देखो आज के टाइम पर ना केसेस, लॉट्स ऑफ केसेस जो है वो पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो उनको कैसे हम टैकल कर सके, क्योंकि ऑब्वियसली बात है डेली बेसिस पर और भी केसेस आते रहते हैं, जो पुराने वाले केसेस हैं वो फाइल ऐसी बंद की बंद रही है। तो आप क्या करें, हम लोग रिटायर्ड जज को हायर कर सकते हैं, रिटायर्ड जज को अपॉइंट कर सकते हैं, ताकि वो जो पेंडिंग वाले केसेस हैं वो अलग बैठ के यार वो केसेस देखते रहें और जो नए केसेस आ रहे हैं उनको भी सॉल्व कर दिया जाए। इससे हमारा जो जस्टिस सिस्टम वो काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करेगा। ठीक है, पेंडिंग केसेस को रिटायर्ड जज देखते रहेंगे पीछे बैठ के और जो है नए केसेस आते रहेंगे वो हमारे जजेस देखते रहेंगे। ऐसा यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि रिटायर्ड जज को अपॉइंट कर लेना चाहिए। लेकिन यहाँ पर यह बोला गया है चलो अपॉइंट तो करेंगे, लेकिन आपको क्या करना है, जो आज के टाइम पर अपॉइंट करो, लेकिन उसके बाद क्या है, should not become an excuse to stop further delay appointment of process of regular जजेस। यानी कि इसके अपॉइंटमेंट के पीछे कहीं आप इसकी जो रेगुलर जजेस का अपॉइंटमेंट करना है उसको मत भूल जाना, ठीक है, उसमें कहीं डिले मत करना, उसमें देरी मत करना। अगर हम बात करें फर्स्ट अप्रैल तक जो हाई कोर्ट है उसमें टोटल वैकेंसी है लगभग फोर इलेवन इलेवन रेगुलर जजेस की, यानी चार सौ ग्यारह की। और उसके बाद जो जुडिशल स्ट्रेंथ यहाँ पे आप देख पाओगे वन ज़ीरो एट ज़ीरो की है। और उसके बाद जो ये पूरी सैंक्शन सैंक्शन जो स्ट्रेंथ है उसके बारे में बताया गया है। जो वर्किंग स्ट्रेंथ है आज के टाइम पर हाई कोर्ट में वो है सिक्स सिक्स नाइन, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं जिन इनके बीच में गैप है, तो उनको फुलफिल करने के लिए यहाँ पर क्या करना है, हम लोग को स्टेप उठाना है और इनकी जजेस की आप कह सकते हो वैकेंसीज को फुल करना है। लेकिन आपको यहाँ पर यह भी देखना है कि जो है आप चीज़ों को इम्प्लीमेंट अच्छे से कर पाओ, कहीं ऐसा ना हो कि पहले रिटायर्ड जजेस के ऊपर ही ध्यान दे दिया जाए कि हाँ इन इनको अपॉइंट करा जाए और उनके चक्कर में जो यहाँ पर जजेस की अपॉइंटमेंट होनी है, रेगुलर जजेस की अपॉइंटमेंट होनी है, उसको भूल जाओ, ठीक है। वो यहाँ पर ये बताया गया है। जो कॉलेजियम सिस्टम है जैसा चलता हुआ आ रहा है उसको चलना चाहिए, ठीक है। जजेस का अपॉइंटमेंट जो रेगुलर बेसिस पे हो रहा है उसको लगातार होते रहना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल कमांडो फ्री हो गए, मैंने अभी आपको बता दिया। और जो सी आर पी एफ के कमांडर थे, कमांडो थे, और उनको रिलीज़ कर दिया गया है छत्तीसगढ़ में जो मॉइस्ट अटैक हुआ था वहाँ से। ओके, फिलहाल उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है, हमने इसको ऑलरेडी कवर कर लिया। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल, यहाँ पे इंडिया और चाइना मिलकर जो है इलेवेंथ राउंड ऑफ टॉक के बारे में बात करने वाले हैं एलएसी को लेकर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को लेकर, जहां पर पिछले साल पूरे साल डिस्प्यूट देखने को मिला है, ठीक है। इंडिया चाइना आपस में खड़े हुए थे पिछले साल, आपको मालूम होगा एलएसी पर पेंगोंग सो लेक नाम काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था। नाउ अब उसी को लेकर काफ़ी सारी कमांडर लेवल की टॉक हो रही थी, आपको मालूम होगा लगातार हम लोग डिस्कस कर रहे थे पूरे साल, first commander talk, second commander talk. अब आप देख पाओगे यहाँ पर इलेवेंथ राउंड ऑफ टॉक होने वाली है आज। तो इंडिया चाइना मिलकर डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से, देखो अभी तो हाल ही में क्या हुआ है कि हम लोगों ने सिचुएशन तो सुधार ली है, जो इंडिया के सोल्जर्स थे वो वो वहाँ से पीछे हट गए हैं एल ए सी से, और जो चाइनीज़ के सोल्जर्स थे वो पीछे हट गए हैं। लेकिन अभी जो दूसरे वाले एरियाज़ रह गए हैं जैसे कि गोगरा और हॉट स्प्रिंग वाले एरियाज़ रह गए हैं, यहाँ पर अभी भी इशू है, ठीक है। इन इशू को सॉल्व करा जाए, यहाँ से भी डिसएंगेजमेंट जल्द से जल्द करी जाए तो वो ज़्यादा बेटर होने वाला है।
ओके, तो उसको लेकर यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं आज इंडिया चाइना मिलकर। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप यहाँ पे देख पाओगे, जो बाइडन रिस्टोर करेंगे credibility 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 on climate change. अब यहाँ पे किसके द्वारा बोला गया है, ये बोला गया है यूएस के एनवॉय के द्वारा। अब क्या सिचुएशन है इसको हम लोग सबसे पहले देखते हैं। जो क्लाइमेट चेंज है इसकी तो डोनाल्ड ट्रंप ने ऑलरेडी धज्जियाँ उड़ा दी थी, इन्होंने पूरी तरह से डैमेज कर दिया था इसको कि हाँ भाई अरे क्लाइमेट चेंज के नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं होती है, ठीक है। उन्होंने साफ साफ बोला था कि जो ये एनवायरनमेंट है ना, एनवायरनमेंट अपनी तरफ से ही चीज़ों को रेगुलेट कर लेता है। अगर यहाँ पे हम लोग पेड़ काट रहे हैं तो वो अपनी तरफ से रेगुलेट कर लेगा, सारी चीज़ें अपने पर्यावरण अपने आप कर लेता है, ठीक है। तो इस तरह की मैंटेलिटी थी उस पर्सन की। तो आप लोग देख पाओगे बताया गया उन्होंने पूरी तरह से डैमेज कर दिया था। नाउ अब जो आज के टाइम पर जो बाइडन है, इनकी ये कोशिश है कि जितनी भी चीज़ें वापस डैमेज करी गई हैं क्लाइमेट चेंज को लेकर तो उन सबको रिस्टोर करा जाए, ठीक है। तो जो यूएस के स्पेशल एनवॉय हैं जॉन कैरी जी, अब यहाँ पर थर्सडे में आए थे, आपको मालूम होगा। तो इन्होंने प्रॉमिस किया है कि अब यहाँ पर जो भारत है और वॉशिंगटन है यानी कि अमेरिका है, ये आपस में मिलकर सबसे पहली बात तो क्लाइमेट चेंज को लेकर काम करने वाले हैं, ठीक है। ऑब्वियसली बात है बहुत सारी कंट्रीज़ है जो मिलकर डिसाइड करेंगी और डिसाइड क्या करेंगी, तय कर रही हैं और प्लान कर रही हैं कि किस तरीके से हम लोग 2030 तक क्लाइमेट चेंज से टैकल कर सकते हैं। जो आज के टाइम पर आप देख पाओगे किस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ठीक है, पृथ्वी गर्म होती जा रही है। और अब आज आज के टाइम पर देख पाओगे अभी यहाँ पर अप्रैल चल रहा है और अप्रैल में इतनी भारी भरकम गर्मी पड़ने लगी, अभी तो जून आना बाकी है, ठीक है। इस तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। और उसके साथ साथ यहाँ पर वॉशिंगटन है यानी कि अमेरिका ने यहाँ पर पहले ही कमिटमेंट ले ली थी कि यहाँ पर ये लोग जो आप कह सकते हो कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके प्रति ये लोग थ्री बिलियन डॉलर का कंट्रीब्यूशन करने वाले हैं, ताकि जो है इस क्लाइमेट चेंज से लेकर हम लोग लड़ सकें, ग्रीनरी की तरफ हम लोग बढ़ सकें, ठीक है। उसी के साथ यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया और जो है ये लोग भी मिलकर काम करने वाले हैं, यूएसए, ठीक है, दोनों ने मिलकर आप कह सकते हो कॉलेब किया है। अब यहाँ पे कोलेब्रेशन हुआ है किस चीज़ को लेकर, 2030 तक यहाँ पे ये एजेंडा अचीव करेंगे, क्लीन और ग्रीन एजेंडा की तरफ आगे बढ़ने वाले हैं, ठीक है। एक रेजिलिएंट यानी कि मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करेंगे, एनर्जी स्टोरेज करेंगे और ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ आगे बढ़ने वाले हैं हम लोग इस क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए। ना उसके बाद आते हैं पेज नंबर टेन की तरफ। तो यहाँ पे एक आर्टिकल देख पाओगे, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। अभी आपको देखने को मिलेगा जो डबल म्यूटेंट हुआ था, यानी वायरस के अंदर जो बदलाव हुआ है भारत के अंदर, उसको एक नाम दे दिया गया है। बस नाम क्या है यहाँ पर, B point one point six one seven. Okay, तो आपको याद रखना है ये डबल म्यूटेंट वायरस का नाम है। इसी तरीके से ढेर सारे अभी म्यूटेंट्स देखने को मिले थे, आपको मालूम होगा। साउथ अफ्रीका में देखा था, यूके के अंदर देखा था, यूके के अंदर B point one point one point seven करके था और दूसरा B point one point three three five one था। तो इस तरीके के वेरिएंट्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। तो एक छोटा सा बेसिक न्यूज़ है, ज़्यादा कुछ नहीं है कि जो अभी भारत के अंदर डबल म्यूटेंट बदलाव देखने को मिला है कोविड नाइन्टीन के अंदर, उसको एक नाम दिया गया है। उसके बाद अगेन एक बेसिक सा न्यूज़, जो डेली बेसिस पे केसेस हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। 1.31 लाख न्यू इन्फेक्शन देखने को मिले हैं एक सिंगल डे पर। तो इस तरीके से यहाँ पर डेली बेसिस पर जो है लगातार वन लाख प्लस केसेस निकल कर आ रहे हैं। उसके बाद पेज नंबर 11 की तरफ आएंगे और 12 की तरफ से जाएंगे। ओके <laughs> एलेवेंथ पर आएंगे, ट्वेल्थ से जाएंगे, यहाँ पे कोई काम की चीज़ नहीं है। पेज नंबर थर्टीन है ये हमारा वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल आप देख पाओगे, बोला गया जो बाइडन जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने ये रिस्टोर कर रहे हैं एड टू पैलेस्टीनियंस। क्या है मतलब कि देखो पैलेस्टीनियंस के खिलाफ जो है डोनाल्ड ट्रंप काफ़ी अगेंस्ट रहते थे, बहुत अगेंस्ट में रहते थे जो है ये पैलेस्टीनियंस के खिलाफ, ठीक है। अब जिसको हम लोग वेस्ट बैंक बोलते हैं ना आज के टाइम पर, आप मैप में प्लीज़ जाकर देख लेना, आज हम लोग ऑलरेडी लेट हो चुके हैं तो मैं चाहता तो, तो मैप लगा दूँ तो, लेकिन कोई बात नहीं, मैं आपको कल दिखा दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। जो है वेस्ट बैंक यहाँ पे देख पाओगे, ठीक है, वेस्ट बैंक को भी हम लोग पैलेस्टीन बोलते हैं, तो इसको एक बार मैप में देख लेना। ओके, नाउ हुआ क्या रहा है कि जो पैलेस्टीन है उसके खिलाफ रहते थे डोनाल्ड ट्रंप। अब यहाँ पे क्या है कि जो बाइडन रिस्टोर कर रहे हैं इन सारी चीज़ों को। जो बाइडन ने यहाँ पर डिसाइड किया है कि काफ़ी हद तक ये फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करने वाले हैं, बहुत अच्छा फाइनेंशियल असिस्टेंस अमाउंट प्रोवाइड करवाया जाएगा इन लोगों को, पैलेस्टीनियंस को, और इनकी आप कह सकते हो बहुत सारी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, ऑर्गेनाइजेशंस बेसिकली, उन ऑर्गेनाइजेशंस को भी पैसा प्रोवाइड करवाया जाएगा ताकि उनको रिलीफ मिल सके, आराम मिल सके, क्योंकि जो जो बाइडन ने काफ़ी तंग किया है बहुत सारे, वो सॉरी डोनाल्ड ट्रंप ने काफ़ी तंग किया है बहुत सारे लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इसके बारे में ध्यान रखना है कि इन लोगों के लिए एक पीसफुल प्रोग्राम चलाने के लिए यहाँ पर, या फिर अपने रिलेशंस को बिल्डअप करने के लिए जो बाइडन ने इतना इतना फाइनेंशियल सपोर्ट देने के लिए यहाँ पर डिसाइड किया है। अब ये फाइनेंशियल सपोर्ट कितना कितना दिया जा रहा है ये आपके लिए इतना मैटर नहीं करता है, ये आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। आप रिलेशन देख सकते हो कि थोड़ा सा जो बाइडन है वो पैलेस्टीन के प्रति जो है रिलेशंस अपने इंप्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे यूएस जो है कमिट कर चुका है कि वो विड्रॉ करेगा कॉम्बैट ट्रूप्स को फ्रॉम इराक, ठीक है। बेकार आर्टिकल है, हमारे काम का नहीं है। हुआ क्या है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। यूएस ने वेडनेसडे में बोला कि हम लोग, ठीक है, अभी वेडनेसडे में बोला कि जो रिमेनिंग फोर्सेस बची है, यानी कि यूएस की फोर्सेस है अभी इराक के अंदर, इराक के अंदर अभी यूएस की फोर्सेस है, ठीक है, तो उसको क्या करा जाएगा, उसको विड्रॉ करा जाएगा। अब यहाँ पे दो हज़ार तीन के अंदर ये फोर्सेस गई थी इराक के अंदर, ठीक है, सिचुएशन क्रिएट हुई थी, उसकी वजह से यहाँ पे सब फोर्सेस को भेजा गया था। नाउ अब इसको पुल आउट किया जा रहा है और यहाँ पर ये सेकंड विड्रॉवल होने वाला है, क्योंकि इससे पहले हम लोग एक विड्रॉवल कर चुके हैं दो हज़ार तीन से। अब यहाँ पे सेकंड विड्रॉवल होने वाला है जब हम इराक से यूएस की फोर्सेस निकालेंगे। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आता है ये वाला। यहाँ पे आप जो पिक्चर देख रहे होंगे वही आपने थंबनेल भी देखा होगा, ठीक है, शानदार लग रहा था तो मैंने उठाया, फटाक से लगा दिया यार, टाइम वगैरह था नहीं तो <laughs> तो यही पिक्चर मिली, मैंने जो है इसको लगा दिया। आप देखते होंगे लगातार यार काफ़ी दिन से शिप शिप का थंबनेल लग रहा है और या फिर रफाल का थंबनेल लग रहा है, इस तरीके के थंबनेल से ज़्यादातर देखने को मिल रहे होंगे, ठीक है, इंटरेस्टिंग लगते हैं मुझे यार। उसके बाद यहाँ पर देखो क्या बात करी गई है साउथ चाइना सी के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे हो क्या रहा है, देखो चाइना और दूसरा कौन है? फिलीपींस। दोनों के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है। ये मैं आपको तीन चार दिन से ऑलरेडी डिस्कस करता हुआ आ रहा हूँ, तो आपको फिर से मैं यहाँ पे एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करके बता देता हूँ। यह मान लो इधर है चाइना और इधर है फिलीपींस और बीच में यहाँ पर है साउथ चाइना सी। ये एक समुद्र है जो कि साउथ, जो चाइना ही अपना बोलता है, साउथ चाइना सी इसका नाम दे रखा है। थोड़ा सा इधर जाओगे तो यहाँ पर पड़ता है विटसन रीफ का एरिया, ठीक है। अब ये जो विटसन रीफ का एरिया है, ये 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 जो पैलेस्टीन का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, जिसको हम लोग ई ई जेड बोलते हैं। बेसिकली कौन सा, मतलब ये जो एरिया है ये पैलेस्टीन का है, सॉरी पैलेस्टीन कह रहा हूँ, फिलीपींस है, ठीक है, फिलीपींस का है, ओके। लेकिन यहाँ पे क्या है, अभी हमने हाल ही में देखा कि चाइना ने अपनी 220 या फिर 200 बोट्स जो हैं यहाँ पर घूम रही थी, ठीक है। अब यहाँ पर 200 बोट्स घूम रही थी, काफ़ी दिन से ये इशू चल रहा था। पैलेस्ट जो फिलीपींस है यार, पैलेस्टीन याद आ रहा है, जो फिलीपींस है, फिलीपींस ने बोला क्या कर रहा है भाई यहाँ पर चाइना, तो चाइना ने बोला कि यहाँ पर हम लोग फिशिंग कर रहे हैं, ठीक है। <laughs> तो फिशिंग कर रहे हैं, पहले तो ये स्टेटमेंट दिया गया था। फिर उसके बाद यहाँ पर फिलीपींस ये बोलता है कुछ दिन बाद कि भाई बड़े दिन से फिशिंग कर रहे हो, अभी भी यहीं पर हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिचुएशन क्रिएट हो रही है कि हाँ अब फ़िलहाल यहाँ पर आप देख पाओगे, फिर थोड़ी दिनों बाद फिर जो ये बोट्स हैं ये थोड़ा कम दिखाई दी, कम दिखाई देने लगी हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि फिलीपींस का ये भी स्टेटमेंट था कि एक तरीके से चाइना जो है फिर से वही काम, देखो दूसरे की टेरिटरी में घुसने का काम तो उसका है ही, आप देख पाओगे, चाहे वो इंडिया के साथ हो, बहुत सारी कंट्रीज के साथ वो दूसरों की टेरिटरी में घुसने की कोशिश तो करता है, वहाँ का एरिया कब्जा करने की कोशिश करता है। तो ये सिचुएशन देखने को मिल रही थी। फिलीपींस टेंशन में था। अब यहाँ पे आप देख पाओगे फिलीपींस ने टेंशन तो अपनी कैसे निकाली है। फिलीपींस ने बोला है all options open on South China Sea, भाई सारे ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे अगर यहाँ पर चाइना इस तरह की हरकत दिखाएगा तो फिलीपींस क्या करेगा, अपने बाकी ग्लोबल टाइज को बढ़ाना चालू कर देगा। ग्लोबल टाइज यानी कि फिलीपींस सीधा सीधा अपना यूएसए से जो टाइज वगैरह उसको और ज़्यादा इंप्रूव करने और ज़्यादा इंप्रूव करेगा ताकि जो बड़ी बड़ी कंट्रीज़ है वो फिलीपींस को सपोर्ट करें। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके का स्टेटमेंट दिया गया है, आप लोग देख पाओगे। ओके, यहाँ पे लिखा हुआ है कि we keep all our options open in managing the situation including leveraging our partnership with other nations, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स हो गया, इंडिया हो गया, इन सब से जो है रिलेशंस को और ज़्यादा बेहतर करने वाले हैं ताकि ये कंट्रीज़ इनको सपोर्ट करें। ओके, नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे नेक्स्ट यहाँ पे आर्टिकल है ये वाला, इसमें कुछ खास नहीं है। इसमें ये बोला जा रहा है जो जो बाइडन है वो गन कंट्रोल मेजर्स को अनवील करने वाले हैं, ठीक है। यानी कि कि जो देखो यूएस के अंदर क्या है ना, आप इजीली जो है गन को परचेज कर सकते हो, बंदूक खरीद सकते हो, तो उसकी वजह से यहाँ पे कांड भी बहुत सारे देखने को मिलते हैं। तो अब क्या है, उसके लिए कुछ रूल्स वगैरह लाए गए हैं, तो अभी जल्दी से उन कंट्रोल मेजर्स को जो है अनवील किया जाएगा, उसका उसको बताया जाएगा। नाउ पेज नंबर 14 देखें बिजनेस सेक्शन पे, तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर नहीं है, आप लोग इसको ईजिली इकोनॉमी सेक्शन को स्किप कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर आर्टिकल आपके काम का नहीं है। चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन की तरफ। नाउ यहाँ पे आता है page number 6, that is editorial. Editorial में सबसे पहला आर्टिकल यहाँ पर आता है ये वाला। अभी आप लोगों को मालूम है यूएस के जो स्पेशल एनवॉय हैं, जो कि हमने अभी डिस्कस किया, जॉन कैरी, उनकी मीटिंग हुई है किसके साथ, जो है हमारे हमारे यहाँ पे आए थे, इंडिया में आए थे, फिर आपस में बातचीत करी गई है किस तरीके से हम लोग क्लाइमेट चेंज को लेकर चल सकते हैं। मैंने आपको बताया कि ये लोग कोऑपरेट कर चुके हैं किस किस चीज़ को लेकर, ये लोग कोलेबोरेट कर चुके हैं कि हम लोग अपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको रेजिलिएंट बनाने वाले हैं, ग्रीनरी के ऊपर काम करने वाले हैं, ग्रीन एनर्जी को ज़्यादा प्रमोट करेंगे। और दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर कमिट कर लिया है कि 2030 तक ये लोग कार्बन एमिशन को रिड्यूस करने वाले हैं पूरी तरह से। और आज के टाइम पर जो ये कार्बन एमिशन है उसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। और आज के टाइम पर आप देख पाओगे क्लाइमेट चेंज एक बिगेस्ट प्रॉब्लम बन चुका है, बिगेस्ट क्राइसिस बन चुका है पूरे दुनिया में। तो इसको टैकल करने के लिए यहाँ पर इंडिया और यूएस आपस में बातचीत कर रहे हैं। ओके, और इसके बाद में याद भी रखना है कि अप्रैल में अभी यहाँ पर एक और समिट होने वाली है, जो बाइडन इसको होस्ट करेंगे, एक समिट होगी इसी क्लाइमेट चेंज को लेकर, तो उसके अंदर ही बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करी जाएंगी। और एट the last यहाँ पे ये भी बोला गया है जो लग्जरी एमिशंस है उनके ऊपर टैक्स लगा दिया जाए, यानी कि जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो चाहे वो कार हो, कार की वजह से भी आपको पोल्यूशन देखने को मिलेगा, एयर कंडीशनर्स की वजह से, एसी की वजह से पॉल्यूशन देखने को मिलेगा, इन सब के ऊपर टैक्स को बढ़ा दिया जाए, एकदम से बढ़ा दिया जाएगा, तभी यहाँ पर हम लोग इन पॉल्यूशंस को रोक पाएंगे। ओके, तो यहाँ पर ये बोला गया। उसके बाद नीचे आईपीएल से रिलेटेड न्यूज़ है जो कि आपके काम की नहीं है। ओके, यहाँ पे आप देख पाओगे अगेन ये आर्टिकल, इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आज भी हम चर्चा करेंगे। जो पाकिस्तान के साथ हमारा ट्रेड में फ्लिप फ्लॉप, ऊंचा नीचा जो ट्रेड देखने को मिल रहा है उसके बारे में यहाँ पे बातचीत करी गई है। ये पूरा ट्रेड वही समझाया गया है जो अभी हाल ही में हमने देखा, 31 मार्च की पूरी कहानी है, देखोगे कितने लंबी चौड़ी कहानी समझाई है। अब ये लंबी चौड़ी कहानी को छोटी कैसे करनी है, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर ये हो गई छोटी, ठीक है। जो ये ट्रेड बिटवीन इंडिया पाकिस्तान को हम लोग कवर करेंगे, ये आर्टिकल आपका जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। और जीएस पेपर टू का जैसे ही आप सिलेबस खोलोगे तो दो टॉपिक आपको ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। सिलेबस लेके बैठा करो, ये दो टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे, effects of policies, politics of countries on India's interest, और दूसरा टॉपिक देखने को मिलेगा इंडियाज एंड इट्स नेबरहुड। दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे बातचीत करी गई है पाकिस्तान के ट्रेड को लेकर। तो अगर हम बात करेंगे पाकिस्तान और इंडिया के व्यापार के रिलेशंस को, तो सबसे पहले ट्रेड बैन क्यों हुआ था, इन दोनों के बीच में जो व्यापार है इसको बैन क्यों करा गया था? तो ये पाकिस्तान का डिसीजन था कि हम लोग अपने व्यापार को बैन करेंगे इंडिया के साथ। क्यों? क्योंकि इंडिया ने 2019 में अगस्त में क्या करा था, जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया, स्टेट्स को बदल दिया यूनियन टेरिटरीज में। ओके, तो उसकी वजह से यहाँ पे पाकिस्तान चढ़ा और उसने जो है क्या करा, यहाँ पे व्यापार को बंद कर दिया। अब दूसरा एक और रीज़न था जिसकी वजह से जो ट्रेड है उसको बैन किया गया, पुलवामा टेररिस्ट अटैक आपको मालूम होगा, यह अटैक हुआ था और इसकी वजह से, क्योंकि इसके अंदर हमारे बहुत सारे जवान जो है शहीद हुए थे, तो उसकी वजह से भारत ने क्या करा, 200% टैरिफ लगा दिया कि पाकिस्तान के इम्पोर्ट्स के ऊपर, इम्पोर्ट्स के ऊपर। मतलब क्या है कि अगर पाकिस्तान कुछ हमें एक्सपोर्ट करेगा, पाकिस्तान हमें कुछ भेजेगा, हम लोग अगर कुछ इम्पोर्ट करेंगे तो क्या होगा, उसके ऊपर 200% का टैरिफ लगेगा। यानी अब ये इतना पैसा और सामान जो है पहली बात आके और महंगा हो जाएगा, बिकेगा है नहीं, और नुकसान जो है पाकिस्तान को होने वाला है। ठीक है, अब यहाँ पर ये सिचुएशन थी। अब 200% टैरिफ कौन पे करे, ठीक है। तो फिर उसके बाद भी यहाँ पर ये दो रीज़न थे जिसकी वजह से इस ट्रेड को बैन किया गया।
ना फिर उसके बाद ट्रेड जब देख पाओगे तो ये लगातार उसके बाद से सफ़र होता हुआ आया है। 2019 की बात करें, 20 की बात करें, 20-21 में तो ट्रेड ना के बराबर ही देखने को मिला है, हमेशा सफ़र होता हुआ आया है। अगर हम बात करें पहले से 2019-20 से पहले से, तो थोड़ा बहुत ट्रेड सही चलता था, लेकिन 2019-20 में भी यहाँ पर अगस्त से पहले सही चलता था, लेकिन जैसे ही यहाँ पर ये अगस्त आया, हमने आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया, उसके बाद से रिलेशंस हमारे ख़राब होते हुए चालू हुए हैं। अब इंडिया पाकिस्तान के ट्रेड के बारे में बात करें बिफोर बैन, यानी बैन होने से पहले, यानी दोनों ने बैन कर दिया ट्रेड को, लेकिन उससे पहले कैसे थे यार, इससे पहले बढ़िया चलते थे। इंडिया जो है भारत सरप्लस में ट्रेड करता था, ऑब्वियस ही बात है सरप्लस में ही ट्रेड करेगा, यानी हम लोग एक्सपोर्ट ज़्यादा करते थे और पाकिस्तान से इम्पोर्ट कम करते थे, उसको हम लोग ज़्यादा देते थे, ठीक है। तो आप देख पाओगे इंडिया का अगर हम एक्सपोर्ट बात करें पाकिस्तान को, तो काफ़ी हद तक 1.2 बिलियन यूएस डॉलर का हुआ करता था, 2016-17 की बात है ये, ठीक है। तो उसके बाद भी यहाँ पर उसके 2016-17 को भी एक इशू हुआ था, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रेड हमारा बहुत तेज़ी से डाउन पहुँच गया था। आपको मालूम होगा उरी अटैक हुआ था, ठीक है, उरी में टेरर अटैक हुआ था। फिर उसके बाद हमने सर्जिकल स्ट्राइक करी थी पाकिस्तान के अंदर, आप लोगों को मालूम होगा, ठीक है, काफ़ी बार हम लोग इसके बारे में भी कवर कर चुके हैं। तो उसकी वजह से भी जो ट्रेड है हमारा काफ़ी तेज़ी से गिरा था, लेकिन उससे पहले ट्रेड बहुत भयंकर होता था, इंडिया खूब पैसा कमाता था, ठीक है। <laughs> लेकिन अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो काफ़ी हद तक डाउन हो चुका है। फिर उसके बाद 2017-18 एकदम से डाउन हुआ, फिर 2019 जो ऐसे यहाँ पे आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया और ज़्यादा खत्म हुआ। 2020-21 के अंदर पूरी तरह से ट्रेड इनका खत्म हो गया। नाउ अगर हम बात करें कौन कौन से प्रोडक्ट्स हैं, किन किन चीज़ का व्यापार करते हैं इंडिया और पाकिस्तान, अगर हम बात करें तो पाकिस्तान जो है एक तरीके से आप लोगों को मालूम होना चाहिए क्या क्या यहाँ पर इंपोर्ट करता है भारत से, तो वो रॉ मटेरियल्स वगैरह को इंपोर्ट करता है। जैसे कि अभी आप लोगों को हाल ही में न्यूज़ पता चली होगी, 31 मार्च को पाकिस्तान ने डिसाइड किया था कि वो लोग कॉटन को जो है इंपोर्ट करेंगे भारत से, कॉटन और शुगर को लेंगे। एक एक अप्रैल को पता नहीं क्या दिमाग में आया और उन्होंने बोल दिया नहीं भाई हम लोग कुछ भी यहाँ पर इंपोर्ट नहीं करने वाले, ठीक है। तो उस तरीके से यहाँ पर आप देख पाओगे रॉ मटेरियल्स वगैरह इंपोर्ट करता है। नाउ इंडिया का एक्सपोर्ट क्या है, यानी कि पाकिस्तान कॉटन, ऑर्गेनिक केमिकल्स, इन सब चीज़ों को इंपोर्ट करता है, हमसे लेता है। डाइंग एक्सट्रैक्ट्स हो गया, nuclear reactor, boiler, machinery, mechanical appliances, ये सारी चीज़ें हम लोग जो है किसको देते हैं, पाकिस्तान को देते हैं। कॉटन वगैरह ये सब चीज़ें प्रोवाइड करवाते हैं। नाउ इंडिया क्या लेता है पाकिस्तान से, इंपोर्ट करते हैं हम लोग क्या, oils, edible fruits, nut, salt, sulphur, stone, plastering material, ये सारी चीज़ें हम लोग पाकिस्तान से इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। बहुत कम मात्रा में इंपोर्ट करते थे फिलहाल तो। अब यहाँ पे जो है removal of trade ban by Pakistan, आप लोग यहाँ पर देख पाओगे क्या क्या सिचुएशन है कि आ, यहाँ पर अभी पाकिस्तान ने डिसाइड किया था कि जो ट्रेड बैन है इस पर रिमूव करा जाए, इसको हटा दिया जाए, जो बैन लगा रखा है इसको हटा दिया जाए, वापस से व्यापार करा जाए। क्यों?
इसके पीछे के रीज़न बहुत सारे हैं भाई। सबसे पहले तो आप देख पाओगे पाकिस्तान के अंदर रॉ मटेरियल की काफ़ी ज़्यादा कमी है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें कॉटन हम लोग भेजते हैं पाकिस्तान में, तो कॉटन वहाँ पे बहुत ही कम तरीके से उगाया जाता है और कॉटन चाहिए भी उनकी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के लिए। तो दूसरी तरफ यहाँ पे आप देख पाओगे उनका जो रॉ मटेरियल है वो काफ़ी कम पड़ जाता है। एक सबसे बड़ा रीज़न ये है, इस वजह से ट्रेड पर बैन हटना चाहिए। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें शुगर के बारे में, तो शुगर वहाँ पर है बहुत ज़्यादा महंगी और इंडिया में मिलता है बहुत ही चीपर, इंडिया में बहुत सस्ती मिलती है। पाकिस्तान के बहुत सारे न्यूज़ आउटलेट्स आ रहे थे हाल ही में, उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के अंदर जो शुगर का प्राइस है वो सौ रुपये पर केजी टच करने वाला था। ठीक है, तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी तो ऑब्वियसली बात है बैन को हटाना ही पड़ेगा इस ट्रेड को लेकर। और उसके बाद High domestic demand and prices, जैसे मैंने आपको बताया कि जो शुगर है उसकी जो आप कह सकते हो प्राइसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिल लेती हैं पाकिस्तान के अंदर, तो उसकी वजह से भी ज़रूरत है इन ट्रेड के ऊपर जो बैन है उनको हटाया जाए। ओके, आई होप आप लोग क्लियर हो गया। अब आपसे पूछा जाए पूरी तरह से रिलेशंस व्यापार को लेकर कि क्या इसके इंप्लीकेशंस हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, मैंने आपको पूरा क्लियर कर दिया, पास्ट से लेकर प्रेजेंट तक सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। उसके बाद आते हैं आज के लास्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ बात करी गई है इंडिया के एग्रीकल्चर सिस्टम के बारे में। फिलहाल तो यहाँ पे एग्रीकल्चर सिस्टम को छोड़ो, फार्मर की परेशानियों के बारे में बातचीत करी गई है कि फार्मर्स आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा परेशानी में। देखो, आपको लिमिटिंग फैक्टर्स देखने को मिलेंगे, फैक्टर्स इतने ज़्यादा नहीं है, वेदर हमेशा बदलता रहता है, सॉइल फर्टिलिटी के अंदर बदलाव देखने को मिलता है, वाटर की अवेलेबिलिटी अवेलेबिलिटी कहीं पर है कहीं पर नहीं है। अब ये जो है इन सब की वजह से फार्मर्स को काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है, काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें, देखो इंडस्ट्रीज़ वगैरह होती हैं वो अपना काम कर लेती हैं, इंडस्ट्रीज़ वगैरह पैसा है उनके पास, अगर उन्हें ग्रोथ करनी है अपनी तो वो अपने प्रोडक्ट पर थोड़े टाइम के लिए पैसा घटाएंगी, प्राइस कम करेंगी और कंपटीशन में थोड़ा सा आगे बढ़ जाएंगी, लोग उनकी तरफ से एट, लोग अट्रैक्ट हो जाएंगे, उनसे सामान खरीदेंगे, जैसे उनके ऊपर डिपेंडेंट हो जाएंगे वो प्राइस बढ़ा देंगे, ठीक है। लेकिन फार्मर ऐसा कर सकता है? बिल्कुल नहीं। फार्मर कहाँ से ऐसा कर पाएगा? प्राइस अपना कट करेगा तो खाएगा क्या? पहले ही ऑब्वियस सी बात है दूसरों के प्लॉट में जाकर काम करना पड़ रहा है, दूसरे के फार्म जो खेतों में जाकर काम कर रहे हैं फार्मर्स, जो भी हमारे पुअर फार्मर्स हैं, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है वो कमाई इतना रहे, क्या प्राइस कम करके बेचेंगे, क्या कमाएंगे और फिर क्या खाएंगे, ठीक है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स ये क्रिएट हो रही है। उसके बाद आप देख पाओगे प्रोडक्शन प्रोसेस में बात करें तो बहुत ही तगड़ी आप कह सकते हो क्लाइमेटिक एनुअल साइकिल चाहिए होती है, अलग अलग क्लाइमेटिक चीज़ें आ रही हैं, ठीक है, अलग अलग क्लाइमेट में अलग अलग क्रॉप्स चाहिए, तो इसकी वजह से भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। और जो पुअर जो हमारे फार्मर्स हैं, आप कह सकते हो अगर हमने उगाया भी है तो हमें वेयर हाउस चाहिए, गोदाम चाहिए उसमें स्टोर करने के लिए। अब जो पुअर हाउस है वो दूसरों के खेत में जाकर काम कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है, आप बताओ उनके पास कहाँ से वेयर हाउस होगा, कहाँ से वो लोग स्टोर कर पाएंगे। और जिनके पास छोटे छोटे प्लॉट्स हैं वो अपने सिर्फ घर का खर्चा निकाल पा रहे हैं उस सामान को बेचकर, तो वो कहाँ से वेयर हाउस बना पाएंगे, कहाँ से उन सामान को स्टोर कर पाएंगे। तो क्या करते हैं वो लोग, जैसे ही यहाँ पे फसल की कटाई हुई तुरंत ही गए, सेम टाइम पर जाकर उनको ये बेचना हो जाता है, तो जाकर मार्केट में जाके बेचते हैं। अब यहाँ पे आप देख पाओगे मार्केट के अंदर जो है प्राइस के फ्लक्चुएशंस देखने को मिल जाते हैं, तो ज़्यादातर हम लोग नुकसान होते हुए देखते हैं फार्मर्स को, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है प्राइसेस कम करने पड़ते हैं और जो है फार्मर को वहाँ पर बेचना ही पड़ता है। क्या करें, उनके पास गोदाम है नहीं तो वहाँ पे कहाँ पे स्टोर करेंगे, ठीक है, उनको वहाँ पे बेचना भी पड़ जाता है, तो ऐसी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नज़र आती हैं।
उसके बाद क्रेडिट मार्केट के बारे में बात करें कि चलो भाई आ, चलो अच्छा खासा प्लॉट खरीदना है, वेयर हाउस बना भी लें तो उसके लिए पैसा चाहिए। अब पैसा लेने के लिए अगर हम जाते हैं उधार लेने, ठीक है, बोरो करते हैं किसी से, तो यार वो बोरो पे इतना हाई इंटरेस्ट रेट पर देता है, बहुत ही ज़्यादा, मतलब तगड़ा ब्याज हम लोग को उल्टा पे करना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्याज जो है फार्मर्स पे करते करते आप कह सकते हो डेट ट्रैप के अंदर फंस जाते हैं, ब्याज पे करने के लिए भी जो है उनको लोन लेना पड़ जाता है, इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। फिर उसके बाद आप देख पाओगे क्या सिचुएशन आती है फार्मर के सामने, वो आती है सुसाइड। तो उसके बाद से आप देख पाओगे यहाँ पर जब इतना सारा कर्ज हो जाता है इनके ऊपर तो क्या एक, एक ही रास्ता दिखता है इनको, सुसाइड, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे एक डेटा ये भी आया था, लगभग 3 लाख से ज़्यादा फार्मर्स जो हैं वो सुसाइड कर चुके हैं पिछले 30 साल के अंदर, इस डेट ट्रैप की वजह से, इन परेशानियों की वजह से, जो कि आज के टाइम पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। नाउ अब सोल्यूशन क्या है इन सब चीज़ों का? एक स्टडी मार्केट बनाने का यहाँ पर ये क्या सोल्यूशन है? सबसे पहले तो आपको फार्मर्स को इंसेंटिवाइज करना पड़ेगा। जो सरकार है वो थोड़ा बहुत अमाउंट प्रोवाइड करवा सकती है फार्मर्स को, जिससे कि उनको बेनिफिट मिल जाए। ढेर सारी स्कीम्स चला सकती है जो कि आज के टाइम पर चलती तो हैं लेकिन सिर्फ नाम की स्कीम है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे प्रधानमंत्री अन्नदाता से संरक्षण अभियान। अब क्या होगा, इसमें हम लोग काफ़ी हद तक इन स्कीम्स को एक्सपेंड कर सकते हैं और फार्मर्स की हेल्प कर सकते हैं। अगर उनको हम लोग इंसेंटिव्स वगैरह प्रोवाइड करवाते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उन लोगों को पहुँचाएँ, एक तरीके से अन्नदाता वही हैं, ज़्यादा फ़ायदा उनके पास पहुँचेगा तो फिर ज़्यादा बेटर तरीके से हम लोग चीज़ों को रन कर पाएंगे। सरकार उनसे प्रोडक्ट्स खरीदे, ठीक है, सरकार अगर उनसे प्रोडक्ट्स खरीद के आंगनवाड़ी वाले में सप-, सप्लाई कर दे तो ज़्यादा बेटर होगा। यानी कि जो आंगनवाड़ी के स्कूल होते हैं, ठीक है, उनमें मिड डे मील्स दे दे। सरकार जो क्या करे, अगर देखो कुछ नहीं सूझ रहा तो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें खरीद ले। देखो सरकार एक तरफ से दो लोगों को फ़ायदा कर सकती है। गवर्नमेंट क्या कर सकती है, फार्मर से आ, सही रेट पर जो है, जो भी आपका रेट डिसाइडेड होता है उस पर क्रॉप्स को खरीद सकती है, फसल जो भी है खरीद लेगी, ठीक है। अब यहाँ पे खरीदने के बाद क्या करेंगे वो लोग, जो आंगनवाड़ी जो स्कूल्स होते हैं उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा, क्योंकि जहाँ पर सरकार मिड डे मील प्रोग्राम देती है, यानी कि दिन में जो खाना देता है दिया जाता है, ठीक है, जो भी गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं जहाँ पर खाना प्रोवाइड करवाया जाता है, इससे क्या होगा, बच्चों को खाना भी बहुत बेहतरीन मिलेगा। यहाँ पे आप देख पाओगे क्योंकि जो ये फार्मर्स ये प्रोडक्ट उगाते हैं, ये जो भी यहाँ पे आप कह सकते हो, हाँ, फसल को हार्वेस्ट करते हैं, ये फसल होती है बहुत ही ज़्यादा बेहतर, बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है, बहुत मल्टीविटामिन्स, मिनरल्स, प्रोटीन, एंटीऑक्सीडेंट, ये सभी चीज़ इसके अंदर अवेलेबल होते हैं, हायर कंटेंट, फाइबर वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो मेल न्यूट्रिशन के क्षेत्र में भी भारत सबसे आगे बढ़ता जा रहा है, यानी कुपोषण के क्षेत्र में कि एक आप कह सकते हो पोषण भरपूर खाना नहीं मिल पाता है बच्चों को, उसकी वजह से मेल न्यूट्रिशन के एरिया में भी आगे बढ़ता जा रहा है। तो सरकार एक तरफ से दो तीन जगह प्रॉब्लम्स को टैकल कर सकती है, एक तरीके से फार्मर्स की प्रॉब्लम भी रिजॉल्व हो जाएगी, हम लोग उनसे जो है इनको आप कह सकते हो ये जो प्रोडक्ट्स है खरीद लेंगे और उसके बाद हम लोग जो मिड डे मील प्रोग्राम के तौर पर ये सारे जो अनाज हैं वो प्रोवाइड करवा देंगे, तो उन बच्चों की हेल्प भी हो जाएगी और वो मेल न्यूट्रिशन के शिकार नहीं बन पाएंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ये भी बोला गया है इंडिया का जो आज के टाइम पर नेटवर्क है, वो टू फोर सेवन सेवन मंडीज़ का है, ठीक है, और चार हज़ार आठ सौ तिरालीस सब मंडी हैं। अब भाई ये मंडीज़ बहुत कम हैं, ठीक है, इनको आपको एक्सपेंड करना पड़ेगा, इसको एक्सपेंड नहीं करोगे तो तब तक ये काम नहीं चलेगा। तो 17% ऑफ फार्म प्रोड्यूस, ये आप देख पाओगे जो 17% होता है जो भी फार्मर प्रोड्यूस करते हैं, आप कह सकते हो यही सिर्फ मंडीज़ के थ्रू पास हो पाता है, क्योंकि मंडीज़ इतनी कम है भाई, एक कैपेसिटी तो होती है मंडी की, अब प्रोडक्शन ज़्यादा है मंडीज़ कम है, तो फिर कैसे यहाँ पे आगे बात बढ़ेगी। तो मंडीज़ को बढ़ाना पड़ेगा और एटलीस्ट यहाँ पर डेटा ये बताया गया है कम से कम फोर्टी टू थाउजेंड, बयालीस हज़ार मंडीज़ चाहिए ये अगर आपको एक अर्जेंट रिफॉर्म चाहिए इसके अंदर तो, ठीक है, यानी कि एक बदलाव चाहिए, फार्मर की हेल्प करना है तो आपको मंडीज़ को भी इंक्रीज़ करना पड़ेगा। ओके, आई होप आप लोगों को ये आर्टिकल भी क्लियर हो गया होगा। तो गाइज यहाँ थे कुछ एडिटोरियल, जो नेक्स्ट पेज है वो उसमें कोई एडिटोरियल नहीं आया, ये पूरा का पूरा इलेक्शन रिलेटेड पेज है। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day.